Hello everyone, welcome back to our YouTube channel JK study info. I hope you are all doing well. आज बहुत दिनों के बाद jammu and kashmir के गवर्नमेंट स्कूल्स में न्यू पोस्ट्स निकल कर आ चुके हैं। वोकेशनल ट्रेनर्स हैं, बहुत दिनों के बाद डिस्ट्रिक्ट वाइज आपके पोस्ट्स आ चुके हैं। एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है, क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है, सैलरी आपकी इसके लिए ट्वेंटी थाउजेंड रहने वाली है, कैसे आपको अप्लाई करना है, किस किस डिस्ट्रिक्ट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं, वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर पहली बार आ चुके हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि आपको इसी तरह के अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो। दोस्तों ये आप यहाँ पर देख सकते हो, ये है official notification hiring of vocational trainers. जितने भी आपके पोस्टर्स हैं ये आपके गवर्नमेंट स्कूल्स में लगने वाले हैं in the UT of Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के किसी भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हो तो आप इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन से पोस्ट्स हैं, सब कुछ हम डिटेल में देखेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। पहला जो पोस्ट है वो है I T I T Kathua के लिए नाइन, कुलगाम के लिए एक, उधमपुर के लिए एक। इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन रहने वाली है bachelor's degree in computer application या साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। अगर आपको बीएससी है या बीएससी है या बीई है कंप्यूटर साइंस में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। या अगर आप D O E A C C A A level certificate है तो आप फिर भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। या आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, ये इसके लिए मिनिमम क्राइटेरिया रहने वाला है। डिजायरेबल भी आप इसमें चेक कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम पोस्ट की बात करेंगे वो है एग्रीकल्चर, जिसके 16 पोस्ट्स हैं। डेयरी वर्कर डोडा के लिए 6, राजौरी के लिए 4, उधमपुर के लिए 2, कठुआ के लिए 3, किश्तवाड़ के लिए 1। ये जो आपकी जितनी भी वैकेंसीज हैं ये jammu and kashmir के गवर्नमेंट स्कूल्स में रहने वाली हैं। पोस्ट ग्रेजुएशन इस पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन रहने वाली हैं जो एग्रीकल्चर के पोस्ट्स हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आपने पीजी किया है डेयरिंग में या एनिमल हस्बेंड्री में या एमटेक किया है फूड टेक्नोलॉजी में with dairy animal husbandry as elective subject, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और साथ में एक साल की वर्क एक्सपीरियंस होनी चाहिए। अगर ये नहीं, अगर आपके पास BVSc, BTech dairy, BSc agriculture इनमें से कोई भी है, साथ में दो साल की एक्सपीरियंस है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट है एग्रीकल्चर, इसका एक पोस्ट पेडी फार्मर राजौरी के लिए एक पोस्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हो पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपको एग्रीकल्चर या एग्रोनॉमी किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, और साथ में एक साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए। अगर ये नहीं तो अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर हो दो साल की एक्सपीरियंस है, या अगर आपको एमएससी एग्रीकल्चर है एक साल की एक्सपीरियंस, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये आप यहाँ पर देख सकते हो। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स का ये कंफ्यूजन रहता है कि हम एक्सपीरियंस कहाँ से लाएंगे।
आपके बहुत सारे ऐसे पोस्ट्स होते हैं जो कंट्रैक्ट बेसिस पर रहते हैं, जिनके लिए आपके कभी एक्सपीरियंस नहीं होती है, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट्स उसमें क्या मिस्टेक करते हैं, वो कहते हैं कि हम इसमें अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि ये कंट्रैक्ट बेसिस पर है, लेकिन उनको ये मालूम नहीं कि इसकी आपको एक्सपीरियंस भी मिलती है। कल को अगर कोई भी आपका परमानेंट पोस्ट निकलता है, जैसे कि यहाँ पर पोस्ट आए हैं, इनके साथ साथ एक्सपीरियंस भी आपको चाहिए, तो ये एक्सपीरियंस इन्हीं कंट्रैक्ट पोस्ट से आपको मिलता है जो भी आपके कंट्रेक्चुअल पोस्ट्स आते हैं। इसलिए जो भी कंट्रेक्चुअल पोस्ट्स आपको आएंगे, जब तक आप परमानेंट जॉब फाइंड करोगे, जब तक आपको कोई अच्छी खासी जॉब ना लग जाए, तब तक इन पोस्ट्स के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, ताकि ये पोस्ट्स इनसे आपको कल को एक तो आपको अर्निंग होगी और आगे चल के इनसे आपको फायदा भी मिलेगा, आपको एक्सपीरियंस मिलेगी। नेक्स्ट पोस्ट है टूरिज्म में, यहाँ पर आप देख सकते हो एंड हॉस्पिटलिटी, इसके लिए चार पोस्ट्स, हाउस कीपिंग कठुआ के लिए दो, बारामूला के लिए दो। इसमें आपको रेलेवेंट फील्ड में मास्टर्स डिग्री होना चाहिए। या आप यहाँ पर देख सकते हो कितनी आपको आर दिया गया है। अगर ये डिग्री नहीं है तो दूसरी डिग्री अगर आपको यहाँ पर मास्टर्स है हॉस्टल्स में, हॉस्पिटलिटी मैनेजमेंट में या एडमिनिस्ट्रेशन में, तो आप इन पोस्ट्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। या अगर वो नहीं, ग्रेजुएशन है आपको किसी भी डिसिप्लिन में, साथ में पीजी डिप्लोमा है हाउस कीपिंग में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये आप यहाँ पर देख सकते हो। नेक्स्ट पोस्ट है ऑटोमोटिव, इसके लिए 14 पोस्ट्स, कुपवाड़ा के लिए 9, अनंतनाग के लिए 1, बांडीपुरा के लिए 1, पुलवामा के लिए 1, शोपियां के लिए 1, उधमपुर के लिए 1। इसमें आपको बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में या मैकेनिकल इंजीनियरिंग में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से, साथ में एक साल की एक्सपीरियंस। इसी तरह नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड हार्डवेयर, इसके 20 पोस्ट्स, कठुआ के लिए 1, कुलगाम के लिए 1, कुपवाड़ा के लिए 1, पुंछ के लिए 3, उधमपुर के लिए 3, रामबन के लिए 4, डोडा के लिए 1, रियासी के लिए 1, पुलवामा के लिए 1, बडगाम के लिए 1, अनंतनाग के लिए 3। इसमें आपको BE, BTech in electrical, electronics, इनमें से किसी में भी अगर आपको यहाँ पर ये डिग्री है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर हम यहाँ पर बात करेंगे इसके लिए आपकी सैलरी क्या रहने वाली है, आपकी ग्रॉस सैलरी 20,000 पर मंथ रहने वाली है। अगर आपकी एज 18 है मिनिमम और मैक्सिमम 40 इयर्स, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ये आप यहाँ पर देख सकते हो। अप्लाई कैसे करना है वो भी हम यहाँ पर देखेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। इसकी आपकी जो लास्ट डेट रहने वाली है वो आपकी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी 2024 रहने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इन नंबरात पर इनको कांटेक्ट कर सकते हो। अब बात करेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। अप्लाई कैसे करना है ये आप यहाँ पर देख सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में आपको गूगल फॉर्म लिंक मिलने वाली है, एप्लीकेशन फॉर वोकेशनल ट्रेनर्स। यहाँ पर आप देख सकते हो। सबसे पहले आपको किसके लिए अप्लाई करना चाहते हो agriculture, tourism and hospitality, electronics and hardware, IT, ITs, यहाँ पर आपको वो चूज़ करना है। उसके बाद आपको अपना नाम यहाँ पर मेंशन करना है, father's name, date of birth, contact number, alternative contact number, email ID, इसी तरह candidate address as per domicile, district कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, जितने भी डिस्ट्रिक्ट के हैं आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर यहाँ पर आपके डिस्ट्रिक्ट के लिए पोस्ट नहीं है फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर किसी डिस्ट्रिक्ट में पोस्ट्स हैं तो उस डिस्ट्रिक्ट में उन स्टूडेंट्स के पास वो क्वालिफिकेशन नहीं है तो नेक्स्ट जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा वो स्टूडेंट्स वहां पर फिलअप होंगे। क्वालिफिकेशन क्या है आपकी वो आप यहाँ पर देख सकते हो। एक्सपीरियंस अगर आपको है तो वो यहाँ पर फिलअप करनी है। उसके बाद आपका जो रिज्यूम होगा वो आपने यहाँ पर अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट्स जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे सिंगल पीडीएफ में आपको वो यहाँ पर फिलअप करने हैं। यहाँ पर आपको cheque books with documents uploaded by you, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपने यहाँ पर अपलोड किए, उसके बाद आपने सबमिट करना है। ये आपका यहाँ पर फॉर्म सबमिट होगा। आप डायरेक्ट इनको यहाँ पर रिज्यूम सेंड कर सकते हो। इनकी ये जो ईमेल है यहाँ पर आप देख सकते हो। कोई भी क्वेरी है इस पोस्ट के रिलेटेड तो आप इनको इन कॉन्टैक्ट्स पर फ़ोन भी कर सकते हो, कांटेक्ट भी कर सकते हो। ये आपके लिए बिग अपडेट थी। बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए डिस्ट्रिक्ट वाइज आपके ये पोस्टर्स रहने वाले हैं कंट्रैक्ट बेस्ड पर। और अगर इसकी हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करेंगे, इसके लिए आपको पहले आरएल लिया जाएगा या रिटन टेस्ट लिया जाएगा। जो भी इसकी डिटेल्स होगी ये आपको मेल पे आएगा जो ही आप अपना फॉर्म सबमिट करोगे। ये आप यहाँ पर देख सकते हो, ये ऑप्शनल नोटिफिकेशन, इस ऑप्शनल नोटिफिकेशन में आपको सब कुछ डिटेल में दिया होगा, ये आप चेक कर सकते हो। ये थी अपडेट। इसी तरह के छोटे बड़े अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अपने इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक।